हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Pharmacy India Live पर। सो, आज का ये सेशन होने वाला है हमारा प्रारंभ सीरीज का, जो कि हमारी चल रही है, और आज ये हमारी प्रारंभ सीरीज की पांचवी क्लास होगी, जिसमें आपका D pharma फर्स्ट ईयर में जो सब्जेक्ट है सोशल फार्मेसी, उसके आज हम टॉप यानी कि बेस्ट 15 क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं, जो आपके फाइनल एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चाहे आप BTE UP में है या HSBTE में है या जिस भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से D pharma कर रहे हैं, ये सेशन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और जो ये क्वेश्चंस हमने लिए हैं ये आपसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में पूछे जा चुके हैं और इसमें से कुछ क्वेश्चंस हमने अपने मॉडल पेपर में से भी लिए हैं, जो कि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। आज के इस सेशन की PDF भी आपको मिल जाएगी। उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल, WhatsApp Channel पर फॉलो करना होगा। लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, उनके माध्यम से फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लेटेस्ट अपडेट्स के लिए डाउनलोड कर सकते हैं Pharmacy India mobile app from the Google Play Store, और वहां से भी आपको काफी सारी जानकारी मिलती रहेगी। बच्चा लोग चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहां पर आपको D pharma से रिलेटेड हर एक अपडेट मिलेगी, चाहे वो हमारी स्टडी से रिलेटेड हो या फिर वो हमारी कोई लेटेस्ट अपडेट जो बोर्ड से आती हैं उनके रिगार्ड में हो, हर एक जानकारी आपको यहां पर प्राप्त होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन आता है वो है what is disaster management cycle. ठीक है, यहां से काफी बार क्वेश्चन पूछा जाता है, आपसे 3 नंबर में पूछा जाता है, और अगर मैं कहूं तो शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ जाता है, वन लाइनर टाइप में। ठीक है, 1 नंबर का कि डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल क्या होती है। तो बच्चा लोग अगर हम डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल की बात करें तो ये होती क्या है। अब आप कहेंगे कि सर आपने तो सर्कल बना दिया, बेटा सर्कल क्यों बनाया है अब वो बताता हूं, इस पे मैं आपको पॉइंट्स दिखाऊंगा। सबसे पहला आता है कि डिजास्टर इंपैक्ट। अब डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल है क्या, आप उसको जो है कैसे मैनेज कर सकते हैं जब भी कोई डिजास्टर आता है, यानी कि कोई भी फ्लड टाइप का कुछ आता है। तो सबसे पहला कि डिजास्टर इंपैक्ट मतलब कि उसका प्रभाव क्या पड़ा, उसके ऊपर कार्य करना होगा। दूसरा आता है रिस्पॉन्स फेज। अब जब डिजास्टर आ गया, एक बाढ़ आ गई, फ्लड आ गया, उसके बाद आपने उसका इंपैक्ट देखा, उसके बाद आप देखेंगे रिस्पॉन्स फेज कि हमें उसके प्रति कार्य क्या करना है, हमारा रिस्पॉन्स क्या होगा। उसके बाद है रिकवरी फेज कि उससे हमें कैसे उभरना है, कैसे हमें जो है, जो है, कैसे हमें जो है अपने कार्य करने हैं कि जिससे कि हम रिकवरी फेज में आ सकें। ठीक है, लोगों को कोई परेशानी ना हो। साथ ही साथ रिस्क रिडक्शन, जो एक खतरा है उसको हम जो है कम करें, उसको रिड्यूस करें। उसके बाद आ जाता है डेवलपमेंट फेज। भाई जो नुकसान हुआ है अब उसको डेवलप भी तो करना है, रिकवरी कर रहे हैं तो धीरे धीरे फिर उभरना भी तो है। साथ ही साथ फिर है प्रेजेंटेशन कि आपने उस चीज को कैसे प्रेजेंट किया।
उसके बाद आ जाता है हमारा प्रिपेयर्डनेस फ़ेज़ की अब हम जो है एक बार सह चुके हैं, दूसरी बार अगर कुछ आता है तो उसके लिए हम प्रिपेयर्ड हैं, हम अपनी सावधानी पहले से ही पहले बरतेंगे। ये होती है आपकी डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है write a short note on flood. अब जो बाढ़ आती है, फ्लड आता है, उसके बारे में आपको बताना है। यहां से बच्चा लोग तीन नंबर का सवाल बन जाता है हमारा, ठीक है। तो इसका जो आंसर रहेगा कि हमें लिखना क्या है उस पर गौर करना बच्चा लोग। फ्लड जो है एक आपका नेचुरल कैलेमिटी होता है, ये एक अनएक्सपेक्टेड मतलब कि अनचाहा होता है, जिसकी वजह से आप कह सकते हैं कि जो पानी की मात्रा होती है, ठीक है, वो काफी हद तक बढ़ जाती है। क्या हो जाती है? इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। किस क्या कारण हो सकता है कि बारिश बहुत ज्यादा हो गई है या फिर बर्फ एकदम से पिघलने लगी है। तो जब वाटर लेवल एक नॉर्मल से बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, चाहे वो हमारी नदियों में हो या तालाबों में हो, लेक्स में हो, ओवरफ्लो होगा, तो उससे क्या होता है, फ्लड बन जाता है, यानी कि बाढ़ आ जाती है, ठीक है। क्या आ जाती है? बाढ़ आ जाती है। अब फ्लड जो है बेसिकली जो ये बाढ़ आती है उससे काफी बार जान भी चली जाती है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं कि इसका कारण क्या होता है, फ्लड जो आ रहा है उसका कारण सबसे पहला, जब बारिश पड़ती है, ठीक है, अब वो अगर अपने एक निर्धारित समय से उससे पहले आ जाए, या जो बारिश पड़ रही है एक जो नॉर्मल उसका टाइम पीरियड है उससे ज्यादा अत्यधिक मात्रा में है, हैवी रेनफॉल हो रहा है, तो उसकी वजह से भी बाढ़ आ जाती है। साथ ही साथ जो डैम्स हैं, ठीक है, हमारे जो बेसिकली डैम्स होते हैं वहां पर जहां पर इलेक्ट्रिसिटी बनती है, ठीक है, आपने नाम सुना होगा भाखड़ा नंगाल डैम सुना होगा, महाराणा प्रताप सागर बांध सुना होगा। डैम्स को हम कहते हैं बच्चा लोग बांध, ठीक है। अब जब यहां पर वाटर लेवल काफी बढ़ जाता है तो वहां से जब पानी छूटता है तो उसकी वजह से भी बाढ़ आ जाती है कई इलाकों में। और जो हमारा बेसिकली सी वाटर है उसमें एक तरीके से अगर जल्द से जल्दी हम कहें कि तेजी से उसमें उफान सा आ जाता है, सुनामी आ जाती है, उसकी वजह से भी बाढ़ आ जाती है। अब बात आती है कि भैया जो ये बाढ़ आ रही है उससे प्रभाव क्या पड़ेगा, है ना भाई, बाढ़ आई है तो उससे प्रभाव क्या पड़ेगा। तो सबसे पहला आता है कि जो जान है लोगों की, ठीक है, वो चली जाती है, लॉस ऑफ लाइफ हो जाती है, बिल्डिंग्स हमारी डैमेज हो जाती हैं। साथ ही साथ में अब कारण जान लिया, ठीक है, उससे हमने इफेक्ट जान लिया कि क्या प्रभाव पड़ेगा। अब भैया हम बच कैसे सकते हैं, प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं इस बाढ़ का, फ्लड का। तो सबसे पहला जो फ्लड वार्निंग सिस्टम है वो हमें लाना होगा, उसे इंट्रोड्यूस करना होगा, तब पॉसिबल है कि हम फ्लड से बच सके। साथ ही साथ हमें अपने घरों को जो है उसके अंदर कुछ बदलाव करने होंगे, मॉडिफिकेशंस करने होंगे, साथ ही साथ अपने बिजनेस में, जिससे कि जो भी फ्लड्स हैं हम उनसे जो है जूझ सके, उनका सामना कर सके।
अब बिल्डिंग्स जो होती हैं उनको कंस्ट्रक्ट इस लेवल पे किया जाए कि जो एक लेवल है, फ्लड का लेवल है, उससे ऊपर का स्तर हो उनका, ठीक है। मान लिया तीन चार फीट तक पानी आ सकता है तो तीन चार फीट के ऊपर से हम जो है अपना बिल्डिंग को बनाना स्टार्ट करें, तब पॉसिबल है। साथ ही साथ में हम जो है क्लाइमेट जो चेंज होता है, हमारा वेदर जो चेंज हो रहा है, उसको भी हम जो है टैकल कर सकें, उसको भी हम फेस कर सकें, ऐसा हमें बनना होगा। साथ ही साथ जो वेटलैंड है जहां पर गीलापन ज्यादा होता है उसको बचा करके रखें, उसे प्रोटेक्ट करें। और साथ ही साथ जो हम जो है बेसिकली हमें ट्रीज की यानी कि जो पेड़ पौधे हैं उनकी प्लांटिंग करनी स्टार्ट करनी होगी, तभी जो है बेसिकली पॉसिबल है कि हम जो है बाढ़ से भी बच सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि जो रिवर्स हैं अपने नेचुरल कोर्सेज पर वो आ जाए, ऐसा हमें रिस्टोरेशन करना होगा, तभी पॉसिबल है। उसके बाद आता है कि जो सॉइल कंडीशंस है उनमें हमें सुधार लाना होगा, तब पॉसिबल है कि हम बाढ़ का सामना कर, कर सकते हैं, ठीक है, बाढ़ का सामना कर सकते हैं। अब बच्चा लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, give the advantages and disadvantages of health insurance. अब जो ये हेल्थ इंश्योरेंस होते हैं इसके फायदे यानी कि आपका जो बेसिकली ये एडवांटेजेस है और इसके नुकसान यानी कि जो ये हमारा डिसएडवांटेजेस है, ठीक है, इसके जो है बेसिकली हमें एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बताने हैं हेल्थ इंश्योरेंस के। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि एडवांटेजेस क्या-क्या होते हैं हेल्थ इंश्योरेंस के। अब होता क्या है, अब जो हेल्थ केयर है हमारा, या हम कहें कि जो भी बेसिकली हम अपना स्वास्थ्य के प्रति डॉक्टर्स के पास जाते हैं, इलाज कराने जाते हैं, तो वो काफी कॉस्टली हो जाता है। हर कोई तुरंत ही पैसा नहीं भर सकता है, तो उसी के तहत फिर हेल्थ पॉलिसीज बनाई गई। आज के टाइम पे जो है हेल्थ इंश्योरेंस होने लगे हैं और ये कहा जाता है कि हेल्थ इंश्योरेंस हर एक इंडिविजुअल का होना मस्ट है, क्योंकि कब क्या जरूरत पड़ जाए कुछ नहीं पता चलता। अब सबसे पहला अगर मैं बात करूं, फायदा यह है कि कैशलेस हॉस्पिटलाइजेशन, मतलब जो कस्टमर होता है उसे पैसा ले जाने की कोई जरूरत नहीं होती, मेडिकल बिल्स पे करने की कोई जरूरत नहीं होती है, उन्हें जो है कैशलेस सर्विसेज मिल जाती हैं। जो इंश्योरेंस कंपनी होती हैं उनके पर्टिकुलर हॉस्पिटल्स के साथ टाई अप होते हैं, वो डायरेक्टली अपने सारे डॉक्यूमेंटेशन कर लेते हैं और जो भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं उन्हें हॉस्पिटल से उनको मिल जाती हैं और आपका बिना पैसा दिए आपका कार्य हो जाता है, आपकी पेमेंट जमा हो जाती है अगर आपका हेल्थ इंश्योरेंस है। उसके बाद आता है नो क्लेम बोनस। क्या है? No claim bonus. अब नो क्लेम बोनस का मतलब होता है, आप इसको रिन्यूअल बोनस के नाम से भी जान सकते हैं, कि जो एक सम इंश्योर्ड होता है एक पर्टिकुलर रिन्यूअल प्रो, जो रिन्यूअल आपको मिलेगा वो पर्टिकुलर टाइम के लिए ही मिलता है, जो कि हेल्थ इंश्योरेंस कंपनियां आपको देती हैं। यहां पर no claim made in the previous policy years, ठीक है, तो कोई एज सच आपको नहीं कोई क्लेम करना पड़ता है, उसका कोई बोनस नहीं होता है। साथ ही साथ फिर आता है फाइनेंशियल प्रोटेक्शन। अगर आप अनएक्सपेक्टेडली आप जो है कोई भी एक इंडिविजुअल है उसकी अनएक्सपेक्टेडली डेथ हो गई, वो मर गया, या फिर परमानेंट डिसेबिलिटी हो गई है उसके साथ किसी पर्टिकुलर एक्सीडेंट की वजह से, तो जो हमारी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसीज होती हैं, ठीक है, या फिर आपके जो फैमिली मेंबर्स होते हैं उनको एक फाइनेंशियल प्रोटेक्शन मिल जाता है, ठीक है। आपके पास वो एक हेल्थ पॉलिसी है तो उससे आपके ऊपर और साथ ही साथ जो आपकी फैमिली है उनको भी फाइनेंशियल प्रोटेक्शन मिल जाता है। साथ ही साथ फिर आता है पीस ऑफ माइंड। एक हेल्थ प्लान जो होता है वो काफी हद तक आपकी जो एक चिंता होती है अपने स्वास्थ्य के प्रति खर्चों को लेकर के, उसको काफी हद तक कम कर देता है, उसको खत्म करता है, ठीक है। एक बस आपको एक अच्छा हेल्थ केयर चूज करना होगा अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए। फिर है अफोर्डेबल हेल्थ केयर। एक हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी जो होती है, ठीक है, उसके पास काफी सारी चीजें होती हैं, जैसे इन पेशेंट हॉस्पिटलाइजेशन होता है, आयुष ट्रीटमेंट हुआ, और भी दूसरी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं जो कि आपको उनको लेने से पहले चेक कर लेनी चाहिए कि ये इस पर्टिकुलर टर्म के अंदर इंक्लूडेड है या नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अब बात आ जाती है कि भैया किसी के फायदे हैं तो नुकसान भी होंगे, डिसएडवांटेजेस क्या-क्या है हेल्थ इंश्योरेंस के। सबसे पहला, सबसे बड़ा जो मेजर डिसएडवांटेज है एक हेल्थ इंश्योरेंस लेने का, वो है कॉस्ट, ठीक है। हेल्थ इंश्योरेंस आपका काफी कॉस्टली भी हो जाता है, स्पेशली उनके लिए जिनके पास जो हेल्थ इंश्योरेंस प्लान्स होते हैं अपने एम्प्लॉयर्स के लिए, ठीक है, उन्हें काफी कॉस्टली पड़ता है। दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि जो भी लोग इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं उन्हें जो है बेसिकली एक प्री एग्जिस्टिंग डिजीज होनी चाहिए, तभी पॉसिबल है कि ठीक से आप जो है क्लेम्स ले पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, give the classification of food. अब जो हमारा खाना है, फूड है, उसका भी कोई वर्गीकरण है क्या? बिल्कुल है बच्चा लोग, उसका भी क्लासिफिकेशन है पूरा, ठीक है। अब मैं वो आपको वो बताता हूं। तो सर पहले बात करेंगे हम कि क्लासिफिकेशन ऑफ फूड्स क्या होता है। फूड्स को हम जो है कई तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं, जैसे सबसे पहला उसके बेसिस के ओरिजिन पे, ठीक है, on the basis of origin, जिसमें हमारा वेजिटेबल ओरिजिन आ जाता है, यानी कि जो हमारी सब्जियां हैं। एनिमल ओरिजिन आ जाता है, जो मीट मांस खाते हैं। इसके अंदर फिर आता है on the basis of functions, कि उनके कार्य के प्रति भी हमने क्लासिफाई किया हुआ है, जिसमें सबसे पहला है एनर्जी यील्डिंग फूड्स। क्या है? एनर्जी यील्डिंग फूड्स, जिसमें ये वो सीरियल शुगर्स हैं या ड्राई फ्रूट्स होते हैं, इसके अंदर रूट्स और ट्यूबर्स या फैट्स एंड ऑयल्स हमारे ये एनर्जी यील्डिंग फूड्स होते हैं। फिर आता है हमारा बॉडी बिल्डिंग फूड्स, ये जैसे आपका मीट हुआ, फिश हुआ, मिल्क हुआ, पोल्ट्री हुआ, एग्स हुए, या फिर पल्सेस, ऑयल सीड्स और नट्स, ये आपके बॉडी बिल्डिंग फूड्स होते हैं। इसके बाद आता है हमारा प्रोटेक्टिव फूड्स, जैसे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हुए, ठीक है, हमारे फ्रूट्स हुए, एग हुआ या लीवर, बेसिकली ये सब आपके प्रोटेक्टिव फूड्स में काम आते हैं। उसके बाद आता है on the basis of their chemical composition. Chemical composition के बेसिस पे भी जो है इनको क्लासिफाई किया गया है, जैसे कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं फॉर एग्जांपल शुगर, ठीक है। फिर है प्रोटीन्स, जैसे पल्सेस हुए, लेग्यूमीज हुए एटसेट्रा।
फिर आता है हमारा फैट्स एंड ऑयल्स, जैसे बटर होता है। फिर आता है हमारा विटामिन्स, जैसे विटामिन ए हुआ, विटामिन डी हुआ, विटामिन सी हुआ, विटामिन के और विटामिन ई हुआ, ठीक है बच्चा लोग। देन आता है हमारा मिनरल्स, जैसे iron, copper, iodine, cobalt, sodium और साथ ही साथ पोटेशियम, ठीक है, ये सब भी आपके जो है मिनरल्स होते हैं। अब बात आ जाती है on the basis of nutritional value. Nutritional value के आधार पे भी इनको क्लासिफाई किया गया है, जैसे वेजिटेबल फूड्स होते हैं, ठीक है, हमारे एनिमल फूड्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, साथ ही साथ पल्सेस यानी कि दालें होती हैं, सीरियल्स और मिलेट्स होते हैं, नट्स एंड ऑयल सीड्स होते हैं, शुगर और जैगरी होता है, और साथ ही साथ इसके अंदर कॉन्डिमेंट्स एंड स्पाइसेस भी इंक्लूडेड होते हैं। तो बच्चा लोग अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, discuss in detail about mother and child health. अब हमें पूरा डिटेल में बताना है मदर एंड चाइल्ड हेल्थ के बारे में। तो बच्चा लोग सबसे पहले हम मदर एंड चाइल्ड हेल्थ के बारे में बात करते हैं। मैटरनल हेल्थ का मतलब होता है कि जब विमेन होती है, जब वो प्रेग्नेंट होती है, उस टाइम पे उसके स्वास्थ्य के प्रति जो देखभाल है वो होनी चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ चाइल्ड बर्थ के दौरान जब बच्चे का जन्म होता है और पोस्ट नेटल पीरियड जब बच्चे का जन्म हो जाता है उसके बाद भी एक महिला की सेफ्टी के पर्पज से उसकी हेल्थ का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। हर एक स्टेज में एक पॉजिटिव एक्सपीरियंस होना बहुत जरूरी है। विमेन और जो उनके बच्चे हैं, जो उनके न्यूबॉर्न बेबीज होते हैं, उनकी हेल्थ को लेकर के हमारा पूरा पोटेंशियल होना चाहिए कि वो अच्छे से स्वस्थ रहें और उनकी वेलबींग का भी ध्यान रखना बहुत अनिवार्य होता है। मोस्ट कॉमन डायरेक्ट कॉज जो होता है एक मैटरनल इंजरी का या फिर डेथ का, वो है एक्सेसिव ब्लड लॉस, क्योंकि ब्लड लॉस बहुत ज्यादा होता है, या फिर इन्फेक्शन, या फिर हाई ब्लड प्रेशर यानी कि एक तरीके से आप कह लो कि हाइपरटेंशन, ठीक है, या फिर अनसेफ एबॉर्शन, उसकी वजह से भी काफी सारी दिक्कतें हो जाती हैं, या फिर ऑब्स्ट्रक्टिव लेबर, जिसमें आप कह सकते हैं कि इनडायरेक्ट कॉजेस भी आते हैं, जैसे एनीमिया की खून की कमी होना, मलेरिया होना या फिर हार्ट डिजीजेस। तो इसकी कारण से भी काफी बार जो बेसिकली मैटरनल इंजरी है उसके चांसेस बढ़ जाते हैं, या फिर जो बेसिकली महिला है या बच्चा है उसकी डेथ हो जाती है। मोस्टली जितनी भी हमारी मैटरनल डेथ्स हैं उनको प्रिवेंट किया जा सकता है अगर टाइम के साथ मैनेज किया जा सके। एक स्किल्ड प्रोफेशनल के साथ जो है बेसिकली वर्क करना होगा, एक सपोर्टिव एनवायरनमेंट में, टाइम से सारी चीजें पता चल जाए हर एक कंडीशन का, तो जो है बेसिकली वो मैटरनल डेथ या मैटरनल इंजरी को होने से रोका जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, अब बात आती है चाइल्ड हेल्थ की। देखो जो पीडियाट्रिक्स होते हैं ये एक ऐसी ब्रांच है हमारी मेडिसिन की जहां पर जो मेडिकल केयर होती है वो छोटे बच्चों के लिए, इन्फेंट्स के लिए होती है, जो बेसिकली आप कह लो कि जो नवजात शिशु होते हैं, ठीक है, जिनका बस अभी दुनिया में जन्म ही हुआ है, बच्चे हुए और एडल्ट जो आपके 15-16 साल तक के 18 साल से कम के होते हैं।
जो पीडियाट्रिशियंस होते हैं ये वो डॉक्टर्स हैं जो बेसिकली छोटे बच्चों की मेडिकल कंडीशंस को जो है मैनेज करते हैं, जैसे कि छोटे बच्चे हुए या फिर हमारे चिल्ड्रंस हुए या एडोलसेंट्स होते हैं, वो जब प्रभावित होते हैं बीमारियों से तो उनके लिए इलाज करते हैं। अब बात आती है maternal and child health programme, जिसे आप एमसीएचपी कहते हैं। देखो WHO के अकॉर्डिंग 1976 में maternal and child health services को डिफाइन किया गया था एक प्रमोशन के तौर पे कि कैसे तो हमें बचाना है, यानी कि प्रिवेंट करना है, कैसे हमें थेराप्यूटिक या फिर रिहैबिलिटेशन फैसिलिटीज प्रोवाइड करनी है एक मदर और एक चाइल्ड के लिए, उन्हें कैसी बेटर केयर हम दे सकते हैं हेल्थ के प्रति, उनके स्वास्थ्य के प्रति, वो हमें जो है सुनिश्चित करना होगा। हालाँकि जो मैटरनल और चाइल्ड हेल्थ सर्विसेज है ये बहुत इंपॉर्टेंट और एक एसेंशियल सर्विसेज है मदर और चाइल्ड की ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, ये बहुत जरूरी है। होता क्या है, अगर हम बात करें कि कंपोनेंट्स क्या-क्या है mother, mother and child health care के, तो सबसे पहला फैमिली प्लानिंग और रिप्रोडक्टिव हेल्थ सर्विसेज, ये जो है बेसिकली मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साथ ही साथ मैटरनल, न्यूबॉर्न और चाइल्ड हेल्थ सर्विसेज, ये हमारे मेजर कंपोनेंट्स होते हैं maternal and child health care के। फिर आता है हमारा हेल्थ कम्युनिकेशंस, उसके बाद आ जाते हैं हमारे हेल्थ कमोडिटीज और जो सप्लाईज होती हैं, और साथ ही साथ फिर इसमें आ जाता है हेल्थ सिस्टम स्ट्रेंथनिंग। तो ये हमारे कंपोनेंट्स हैं मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ के, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि एक ऑब्जेक्टिव क्या है, यानी कि मोटो, सिद्धांत क्या है maternal and child health care programme का, तो इसमें बेसिकली सबसे पहला जो मैटरनल, पेरिनेटल, इन्फेंट और चाइल्ड मोर्टालिटी और मॉर्बिडिटी रेट होता है, जहाँ पर बीमारी का खतरा बढ़ जाता है और उसकी वजह से डेथ्स भी होती हैं, तो उसको हम कम कर सकें। साथ ही साथ रिप्रोडक्टिव हेल्थ को बढ़ावा मिल सके, उसको प्रमोट कर सकें। हम जो है एक ओवरऑल डेवलपमेंट जो होती है एक बच्चे की, ठीक है, नवजात बच्चे की, उसको भी जो है हम बेसिकली प्रमोट कर सके। साथ ही साथ जो एक पूरा प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जा सकता है एक मदर के लिए और एक चाइल्ड के लिए, उसके लिए भी कार्य करना। और साथ ही साथ फिर आता है जो न्यूट्रिशियस फूड हो सकता है प्रेग्नेंट वुमेन के लिए, मदर के लिए और चाइल्ड के लिए, वो प्रोवाइड करना। और फिर आता है कि जो ग्रोथ है एक चाइल्ड की, उसको मॉनिटर करना, उस पर नजर रखना कि ठीक से हो रही है या नहीं। और जो एक हेल्थ लेवल है स्कूल गोइंग चिल्ड्रंस का, ठीक है, तो वहाँ पर जो स्कूल हेल्थ सर्विसेज होती हैं और जो दूसरी एजेंसीज हैं उनके थ्रू भी हम जो है उनके स्वास्थ्य के प्रति हम ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि बेनिफिट्स क्या-क्या होते हैं एक ब्रेस्ट फीडिंग के बच्चों के लिए। तो सबसे पहला जो ब्रेस्ट मिल्क होता है वो एक आइडियल न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। एक जो एक नवजात शिशु को जो न्यूट्रिशन चाहिए वो उसे अपनी मदर के मिल्क से मिल जाता है ब्रेस्ट फीडिंग के जरिए। साथ ही साथ जो ब्रेस्ट मिल्क होता है उसके अंदर काफी सारी एंटीबॉडीज होती है जो कि एक बच्चे की ग्रोथ के लिए काफी जरूरी होती है। ब्रेस्ट फीडिंग से काफी सारी बीमारियों का खतरा भी कम हो जाता है, यानी कि घट जाता है।
साथ ही साथ जो ब्रेस्ट मिल्क होता है वो बेबी के एक हेल्दी वेट को भी प्रमोट करता है। बेबी का जो वेट होगा वो ब्रेस्ट मिल्क के ऊपर ही डिपेंड करता है। ब्रेस्ट फीडिंग से जो है अगर हम बात करें, बच्चा जो है काफी स्मार्ट होता है, काफी स्मार्टर हो जाता है। अब ब्रेस्ट फीडिंग के बेनिफिट्स क्या-क्या हैं एक मदर के लिए, तो उसमें बात करते हैं। सबसे पहला, मदर का वेट लॉस होने में मदद करता है अगर वो ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं अपने बेबीज को। साथ ही साथ यूट्रस कॉन्ट्रैक्शन में भी हेल्प करता है। उसके बाद जो एक खतरा है जैसे डिप्रेशन जैसी बीमारी का ना, वो भी काफी हद तक कम हो जाता है, घट जाता है अगर कोई फीमेल ब्रेस्ट फीडिंग कराती है। और जो दूसरी बीमारियां होती हैं उनका भी खतरा काफी कम हो जाता है। साथ ही साथ में मेंस्ट्रुएशन को भी प्रिवेंट करता है, जो प्रॉपर एक मेंस्ट्रुएशन होना चाहिए उसको भी करवा देता है। साथ ही साथ आपका समय बचाता है और पैसा बचाता है। ठीक है, ये जो है एक ब्रेस्ट फीडिंग बेनिफिट्स होते हैं मदर के लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, जो कि है write about causative agents and prevention of typhoid fever and chikungunya. Typhoid fever और चिकनगुनिया के कॉजेटिव एजेंट्स और प्रिवेंशन क्या होंगे वो हम बात करेंगे। सबसे पहला टाइफॉइड फीवर की बात करते हैं। टाइफॉइड फीवर एक बैक्टीरियल डिजीज होती है जो कि जिसमें आपका टेम्परेचर काफी हाई हो जाता है, बुखार हो जाता है तीन से चार दिन के लिए। ये एंडेमिक होता है अपने नेचर में और साथ ही साथ पूरे साल भर तक रह सकता है। जो बैक्टीरियम हमारे इंटेस्टाइन्स के अंदर रहता है और साथ ही साथ जो ह्यूमंस है उनके ब्लड स्ट्रीम में भी उसी की वजह से हमें टाइफॉइड फीवर रहता है। जो कॉजेटिव एजेंट होता है वो है सेल्मोनेला टाइफी। ये एक बैक्टीरिया है जिसकी वजह से आपको टाइफॉइड फीवर हो जाता है। साथ ही साथ अगर बात करें एपिडेमियोलॉजी कि इसके कारण क्या होते हैं, सोर्स ऑफ इंफेक्शन है कि जो पेशेंट्स या कैरियर्स हैं उनके जरिए आपको टाइफॉइड फीवर हो सकता है। डायग्नोसिस की बात करें तो इसे हम जो है बेसिकली सेल्मोनेला टाइफी को एक ब्लड, स्टूल, यूरिन या फिर बोन मैरो सैंपल के जरिए पता लगाते हैं। ब्लड टेस्ट होते हैं हमारे, उससे पता चलता है कि टाइफॉइड है या नहीं। अगर ट्रीटमेंट की बात की जाए तो टाइफॉइड फीवर को ट्रीट किया जा सकता है एंटीबायोटिक्स के साथ। हालांकि कुछ एक रेजिस्टेंस भी हो जाता है कॉमन एंटी माइक्रोबियल्स के जरिए जो कि सबसे ज्यादा यूज किए जाते हैं एक हेल्दी कैरियर्स में, तो उन्हें हमें एक्सक्लूड करना होता है एक नॉर्मल हैंडलिंग से, फूड से हमें उन्हें बचाकर रखना होता है। आगे बढ़ते हैं, अब बात आती है चिकनगुनिया की। चिकनगुनिया एक वायरल डिजीज है जो कि इंसानों से, एक इंसान से दूसरे इंसान पर फैलती है। स्पेशली कब? जब एक बेसिकली इन्फेक्टेड मॉस्किटो होते हैं उनसे फैलती है। कॉजेटिव एजेंट की बात करें तो इसका कारण है चिकनगुनिया वायरस, जिसे आप शिक वी के नाम से भी जानते हैं, सी एच आई के वी। इसकी वजह से चिकनगुनिया होता है। कारण क्या है, यानी कि एपिडेमियोलॉजी, तो सोर्स ऑफ इंफेक्शन क्या हुआ? चिकनगुनिया वायरस जो होता है वो बहुत तेजी से फैलता है। कैसे? जब एक मच्छर, एक इन्फेक्टेड मॉस्किटो किसी भी इंसान को काटता है। एज एंड सेक्स की बात करें तो जो इन्फेक्शन रेट होता है फीमेल्स में ज्यादा होता है 40 टू 50 इयर्स में as compare to the मेल्स, ठीक है, फीमेल्स में खतरा ज्यादा होता है चिकनगुनिया का। इंक्यूबेशन पीरियड आपका तीन से सात दिन का रहता है, ठीक है बच्चा लोग। अब बात आ जाती है कि प्रिवेंटिव मेजर्स क्या होंगे। सबसे पहला इंसेक्ट रेपेलेंट आपको यूज करने होंगे, जैसे ऑडोमोस आता है, ठीक है, मच्छर के काटने से बचना होगा। साथ ही साथ जो एक सोशल गैदरिंग होती है जहां पर कई सारे लोग इकट्ठा खड़े होते हैं, उससे आपको बचना होगा, ठीक है। स्टेगनेंट वाटर को आपको अपने घर से दूर रखना होगा, अपने पास से दूर रखना होगा। मॉस्किटो कॉइल्स आप यूज कर सकते हैं, जैसे कछुआ छाप आती है, है ना, मॉस्किटो कॉइल्स आते हैं। मॉस्किटो नेटिंग यानी कि मच्छरदानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। पूरी स्लीव्स की, फुल स्लीव्स की शर्ट्स या आप अपनी जो है पैंट्स पहनिए और उसके बाद स्क्रीन प्रोटेक्शन यूज कर सकते हैं आप अपने रूम्स के लिए। साथ ही साथ आप ट्रेवलिंग अवॉइड करिए, जहां पर खतरा है कि चिकनगुनिया पहले से ही फैला हुआ है, वहां पर जाने से बचें, तब पॉसिबिलिटी है कि आप जो है इन चीजों से बच सकते हैं। अब बात आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है define nutraceuticals, discuss different types of nutraceuticals. Nutraceuticals क्या होते हैं और उनके टाइप्स यानी कि उनका क्लासिफिकेशन। सबसे पहले बात आती है कि न्यूट्रास्यूटिकल्स होते क्या हैं। स्टीफन डेफिलेस की अगर हम बात करें, इन्होंने एक टर्म न्यूट्रास्यूटिकल्स दिया था 1989 में। इन्होंने कहा था कि न्यूट्रास्यूटिकल एक हमारा फूड है, यानी कि खाना या फिर जो उसके पार्ट्स होते हैं फूड के, जो कि आपको मेडिकल और हेल्थ बेनिफिट्स प्रोवाइड करता है, जिसके अंदर वो आपको उन पर्टिकुलर बीमारी से ठीक भी कर सकता है, उपचार में भी काम आ सकता है और उससे बचा भी सकता है, प्रिवेंट भी कर सकता है। एग्जाम्पल्स की बात करें न्यूट्रास्यूटिकल्स की, तो इसके अंदर फोर्टिफाइड डेयरी प्रोडक्ट्स आ जाते हैं जो कि मिल्क के हैं, ठीक है, और सिट्रस फ्रूट भी आ जाता है जैसे ऑरेंज जूस होता है। अगर बात करें कि जो क्लासिफिकेशन है न्यूट्रास्यूटिकल्स का वो क्या कहता है, सबसे पहला इन प्रोडक्ट्स को जो हमने क्लासिफाई किया है वो उनकी नेचुरल सोर्सेस के बिहाफ पे, फार्माकोलॉजिकल कंडीशंस के बिहाफ पे और साथ ही साथ केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है प्रोडक्ट्स का उनके आधार पे क्लासिफाई किया है। जनरली जो न्यूट्रास्यूटिकल्स हैं हमारे, ये आपके चार ग्रुप्स में होते हैं। सबसे पहला डाइटरी सप्लीमेंट्स, दूसरा है हमारा फंक्शनल फूड, तीसरा है हमारा मेडिसिनल फूड और चौथा है हमारा फार्मास्यूटिकल्स। चार कैटेगरीज में न्यूट्रास्यूटिकल्स को डिवाइड किया गया है। ठीक है बच्चा लोग, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है discuss the role of a pharmacist in national health. ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग, इस पे फोकस कीजिएगा, इस पर ध्यान दीजिएगा। हमें बताना है कि फार्मासिस्ट का क्या रोल होता है एक नेशनल हेल्थ में, ठीक है। सबसे पहला कि जो प्रिस्क्रिप्शंस हैं, जो एक डॉक्टर ने प्रिस्क्रिप्शन दिया है किसको, मरीज को यानी कि पेशेंट को, उसको वो रिव्यू करे, पढ़े कि दवाइयां ठीक से लिखी भी गई हैं या नहीं।
उसके बाद जो प्रिस्क्रिप्शन आया है अब उसमें जो दवाइयां लिखी गई हैं उनका वितरण करे, ठीक है, या फिर अगर आप कहें ओवर द काउंटर ड्रग्स हैं, ओटीसी मेडिकेशंस हैं, नॉन प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन, उनको डिस्पेंस करे। फिर है कि पेशेंट्स को काउंसलिंग दे, उनको एजुकेट करे। पेशेंट के कोई सवाल है कि ये दवाई क्यों लिखी गई, किस लिए लिखी गई है, क्या फायदा है, क्या नुकसान है, उन सब के बारे में उसको समझाए, उनको काउंसिल करे। साथ ही साथ जो हॉस्पिटल और कम्युनिटी फार्मेसी मैनेजमेंट है उसके बारे में उसे सारी नॉलेज होनी चाहिए। मेडिकेशंस में एक्सपर्टीज होना चाहिए, क्योंकि कब कौन क्या सवाल कर ले, तो इसलिए सामने से हमें जो है इंसल्ट फील ना हो, इसलिए भी। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि जो प्रोफिशिएंसी है हमारे ड्रग्स और फार्मास्यूटिकल्स की वो अच्छी खासी होनी चाहिए। एक फार्मासिस्ट के अंदर बेसिकली हमारी एंटरप्रेन्योरशिप और लीडरशिप क्वालिटीज होनी चाहिए, तभी वो जो है आगे जाकर के हेल्थ के प्रति कार्य कर सकता है। प्राइमरी और जो प्रिवेंटिव हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं उनके साथ कार्य करे, एथिकल और लीगल प्रैक्टिसेस भी करे, जिससे कि आगे जाके अच्छा नाम हो, अच्छा काम हो। अपनी जो प्रोफेशनल डेवलपमेंट्स हैं, जैसे कि जो स्किल्स होती हैं, उनको दिन प्रतिदिन जो है डेवलप करता रहे, उसमें कोई भी रुकावट ना आए, ठीक है। अब बात आ जाती है हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है explain the importance of water and fibre in diet. अब हमारे डाइट के अंदर फाइबर का और वाटर का, यानी कि पानी का और फाइबर का क्या रोल है, क्या महत्वाकांक्षाएं, ये बतानी है। सबसे पहले बात करेंगे वाटर इन डाइट की महत्वाकांक्षाओं का। सबसे पहला, ये आपके बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करता है, बॉडी टेम्परेचर को नियंत्रण करेगा, ठीक है, इसलिए। दूसरा आता है कि जो भी सॉलिड फूड मटेरियल्स होते हैं ये उनको डाइल्यूट करता है, उसमें मदद करेगा। तीसरा कहता है कि जो एक एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स की वजह से लॉस हो जाता है फ्लूइड का, ये उसको जो है बेसिकली मेंटेन करवाता है। साथ ही साथ जो ट्रांसपोर्टेशन है न्यूट्रिएंट्स का बॉडी के अंदर, वो पानी के जरिए, वाटर के जरिए ही हो पाता है, ठीक है। जो बॉडी टिश्यूज है उनकी रिपेयरिंग में मदद करता है, जब कोई भी बेसिकली टिश्यू में कोई डैमेज हो जाता है, कोई दिक्कत हो जाती है। और साथ ही साथ जो वेस्ट मटेरियल प्रोडक्ट्स होते हैं उनको बॉडी से बाहर निकालने में, एक्सक्रीट करने में भी मदद करता है। अब बात आती है कि फाइबर फूड के क्या-क्या इंपॉर्टेंस, फाइबर की क्या-क्या इंपॉर्टेंस है हमारी डाइट में। वो बोवेल मूवमेंट को नॉर्मल करता है, ठीक है, बोवेल हेल्थ को मेंटेन करता है, साथ ही साथ कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करने में मदद करेगा, और जो ब्लड शुगर लेवल होता है उसको काबू में रखता है, उसको कंट्रोल करता है, नियंत्रण करेगा उसका। साथ ही साथ एक आपका हेल्दी वेट रहे उसको भी अचीव करने में काफी मदद करता है, और आप लंबे समय तक जिए उसमें भी आपकी हेल्प करेगा। ये महत्वाकांक्षाएं हैं एक फाइबर डाइट की, ठीक है, फाइबर की डाइट में।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एक्सप्लेन अबाउट इम्यूनाइजेशन। इम्यूनाइजेशन क्या होता है उसके बारे में हमें बताना है। तो सबसे पहले बात करेंगे इम्यूनाइजेशन की। इम्यूनाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर एक पर्सन, एक इंसान को इम्यून किया जाता है उनकी इन्फेक्शियस डिजीज से लड़ने के लिए, यानी कि उसके जब वैक्सीन लगाई जाती है, ठीक है, तो उसकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है। ठीक है, कैसे? जब एक वैक्सीन का एडमिनिस्ट्रेशन होता है पर्टिकुलर बॉडी में तो इम्यूनिटी हमारी बूस्ट अप होती है, इम्यून सिस्टम के अंदर जो इम्यूनिटी है वो बढ़ती है। ठीक है, वैक्सीन जो है एक बॉडी के इम्यून सिस्टम को क्या करती है, स्टिमुलेट करती है कि जो बीमारी है, जो इन्फेक्शंस होते हैं उनसे लड़ सके, उनके अगेंस्ट कार्य कर सके। साथ ही साथ इम्यूनाइजेशन दो तरीके का होता है। सबसे पहला है हमारा प्राइमरी इम्यूनाइजेशन और दूसरा है सेकेंडरी इम्यूनाइजेशन। प्राइमरी इम्यूनाइजेशन की बात करें तो जो हमारा एक रूटीन इम्यूनाइजेशन होता है, जो कि एक बेसिक सर्विसेज भी है हमारी प्राइमरी हेल्थ केयर के तहत, जहां पर जो एक प्राइमरी इम्यूनाइजेशन की जो है बेसिकली स्थापना कराई गई, उसका कॉन्स्टिट्यूशन किया गया था। यहां पर जैसे बेसिलस कैलमेट ग्यूरिन यानी कि बीसीजी हुआ, या फिर जीरो ओरल पोलियो वैक्सीन हुई ओपीवी, बर्थ के टाइम पे तो जी जाती है। ठीक है, एक तीन डोज दी जाती है ओपीवी और डिप्थेरिया की, पर्ट्यूसिस और टेटनस की, ठीक है, हेपेटाइटिस बी वायरसेस की और मेजल्स वैक्सीन्स की एक साल से पहले पहले। यह है प्राइमरी इम्यूनाइजेशन की, जो कि एक बच्चे का होना अनिवार्य है। फिर आता है हमारा secondary immunization. For example an immunization following a primary immunization, और इसके अंदर एक्सपोजर होता है सेम या फिर क्लोजली रिलेटेड एंटीजन्स का। ठीक है, ये सेकेंडरी इम्यूनाइजेशन होते हैं। जैसे कोरोना आया तो हमारे जो है बेसिकली वैक्सीन्स लगी, ये क्या है, ये सेकेंडरी इम्यूनाइजेशन है। प्राथमिकता जो थी प्राइमरी वो पहले लग चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है write a short note on sexually transmitted diseases. जो एसटीडीज होती हैं उनके बारे में हमें बताना है। ये पांच नंबर का सवाल है, बच्चा लोग ध्यान दीजिएगा, यानी कि ये आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन है, यहां से क्वेश्चन जरूर फंसता है आपके एग्जाम में। सबसे पहले बात करेंगे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस का। ये जो है आपकी वेनेरल डिजीज के नाम से भी जानी जाती हैं। ये वो बीमारियां हैं जो कि बेसिकली ह्यूमंस या एनिमल्स के जरिए एक सेक्सुअल कांटेक्ट की वजह से फैलती हैं। ठीक है, जैसे कि वेजाइनल इंटरकोर्स हुआ या फिर ओरल सेक्स हुआ या फिर एक एनल सेक्स हुआ। ठीक है, तो इसकी वजह से ही सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस फैलती हैं। अब जो ये टर्म है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज इन्फेक्शन, ये यूज होता है। ठीक है, इसके काफी सारे मतलब बन जाते हैं। ठीक है, एक पर्सन अगर कोई इन्फेक्टेड है ठीक है। और वो जो है बेसिकली इतनी क्षमता रखता है कि वो किसी भी एक हेल्दी पर्सन को इन्फेक्ट कर सकता है। हो सकता है उसके अंदर कोई पर्टिकुलर साइंस ना हो उस पर्टिकुलर बीमारी के। बहुत सी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इंफेक्शंस ऐसे भी होते हैं कि जहां पर आप एक आईवी ड्रग निडल यूज कर लें, उनके यूज करने के बाद तो वो भी इन्फेक्टेड पर्सन जो होता है उस हेल्दी पर्सन को इन्फेक्ट करने की क्षमता रखता है, ठीक है। ये जो है बेसिकली अगर कोई pregnant women sexually transmitted disease से इन्फेक्टेड है, इन्फेक्टेड है तो वो चाइल्ड बर्थ भी जो है बेसिकली जो चाइल्ड का जन्म होगा वो भी जो है प्रभावित हो सकता है और ब्रेस्ट फीडिंग के जरिए भी जो है जा सकती है वो एसटीडी उस छोटे बच्चे के अंदर, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि ये कितने कौन-कौन सी टाइप की एसटीडीज हैं, तो एक साइफिलिस होती है, ठीक है, गोनोरिया होता है और एड्स होता है। ये मोस्टली यही वो डिजीजेज हैं जो सेक्सुअल कोर्सेज के जरिए फैलती हैं जब ह्यूमंस का सेक्सुअल कोर्स होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है write a note on balance diet. अब बैलेंस डाइट क्या होती है उसके बारे में हमें बताना है। तो सबसे पहले बात करेंगे, ये एक वो डाइट है जिसके अंदर प्रॉपर प्रोपोर्शन होता है आपको क्या-क्या बॉडी के अंदर जाना चाहिए। कार्बोहाइड्रेट्स कितना होगा, फैट्स कितना होगा, प्रोटीन कितना होगा, विटामिन्स, मिनरल्स और वाटर कितना होना चाहिए, जो कि एक बॉडी के अच्छे स्वास्थ्य के लिए, ठीक है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए काफी जरूरी है। नेक्स्ट आता है जो बैलेंस डाइट है वो काफी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जो हमारे बॉडी ऑर्गन्स हैं और टिश्यूज हैं उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन चाहिए कि जिससे कार्य अच्छे से हो सके और वो इफेक्टिवली वर्क कर सके। बिना अच्छे न्यूट्रिशन के बॉडी के अंदर काफी बीमारी लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं, थकान बहुत ज्यादा होती है और बॉडी की पुअर परफॉर्मेंस होती है हर फील्ड में। साथ ही साथ एक जो बच्चा है अगर उसकी पुअर डाइट होगी तो जो उसकी ग्रोथ है उसमें काफी खतरे बढ़ जाएंगे और साथ ही साथ उसके अंदर डेवलपमेंट प्रॉब्लम्स भी काफी होंगी। अगर मैं बात करूं कि कॉम्पोजिशन क्या होना चाहिए एक बैलेंस डाइट का, तो सबसे पहला सीरियल्स जैसे व्हीट हुआ या राइस हुआ, गेहूं या चावल, ठीक है, 400 ग्राम होने चाहिए। दाल हमारी 50 से 85 ग्राम होनी चाहिए। घी या फिर तेल 57 ग्राम होना चाहिए। लीफी वेजिटेबल्स जो होती हैं 115 ग्राम तक चलेंगी, ठीक है। दूसरी वेजिटेबल्स हुई वो 85 ग्राम तक चल सकती हैं। फलों की बात करें तो 80 ग्राम हो सकता है। रूट वेजिटेबल्स जो होती हैं 90 ग्राम, ठीक है। मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स का 290 ग्राम जाना चाहिए हमारे डाइट में। शुगर और जैगरी यानी कि चीनी या फिर जो गुड़ होता है वो 70 ग्राम तक चलेगा। फिश और मीट अगर कोई कंज्यूम करता है तो 100 से 200 ग्राम होना चाहिए। वाटर हमारा 2 से 3 लीटर दिन का होना चाहिए। और जो सॉल्ट है, कॉन्डिमेंट्स हैं, वो आपके बेसिकली टेस्ट के अनुसार, स्वाद अनुसार होने चाहिए। ये है हमारा पूरा कॉम्पोजिशन एक बैलेंस्ड डाइट का।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है discuss the various methods of family planning. Family planning के क्या-क्या तरीके हैं, ऐसे कौन-कौन से मेथड्स हैं। यहां से भी बच्चा लोग तीन नंबर का तो क्वेश्चन आपका बनता ही बनता है। अब सबसे पहले बात करेंगे, बहुत सारे मेथड्स हैं जो कि फैमिली प्लानिंग में यूज होते हैं, जैसे कि बैरियर्स मेथड होता है, ठीक है। अब बैरियर्स मेथड में हमारे दो मेथड हो जाते हैं, एक फिजिकल मेथड और एक केमिकल मेथड। फिजिकल मेथड्स में आ जाते हैं हमारे जैसे कॉन्डम्स होते हैं, डायफ्राम होता है और वेजाइनल स्पॉन्जेस होते हैं। और केमिकल मेथड्स की बात करें तो फॉर्म्स आती हैं, क्रीम्स आती हैं, सुपोजिटरीज होती हैं और सॉल्युबल फिल्म्स भी होती हैं। ये है बैरियर्स मेथड। फिर है हमारा इंट्रायूट्रीन डिवाइसेस, जिनको आप आईयूडीज कहते हैं। तो नॉन मेडिकेटेड इंट्रायूट्रीन डिवाइसेस में हमारा लिप्स लूप आ जाते हैं, और मेडिकेटेड इंट्रायूट्रीन डिवाइसेस की बात करें तो इसमें मेटल कंटेनिंग इंट्रायूट्रीन डिवाइसेस होते हैं, जैसे कॉपर रिलीजिंग आयोडीन्स है, जैसे कॉपर टी हुआ या फिर कॉपर सेवन हुआ, ठीक है। Hormone containing, hormone containing intrauterine devices भी होते हैं, जैसे प्रोजेस्ट्राट हुआ, ठीक है, प्रोजेस्ट्रासर्ट हुआ या फिर एल एन जी ट्वेंटी हुआ। और साथ ही साथ इम्प्लांट्स और इंजेक्शंस भी आते हैं, जैसे प्रोजेस्ट्रोन के साथ साथ आप उसको प्रोजेस्ट्रोन को अकेले भी दे सकते हैं और कॉम्बिनेशन में भी दे सकते हैं एस्ट्रोजन के साथ, जिसको बेसिकली फीमेल्स के अंदर यूज किया जाता है इंजेक्शन के तौर पे या फिर उनकी स्किन के अंडर उसको इम्प्लांट कर दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हार्मोनल मेथड्स हैं, जैसे ओरल पिल्स, कंबाइंड पिल्स आती हैं, सिक्वेंशियल पिल्स आती हैं, मिनी पिल्स होती हैं, पोस्ट कॉइटल पिल्स होती हैं और मेल पिल्स भी आती हैं। और अगर मैं बात करूं स्लो रिलीज प्रिपरेशंस की तो इंजेक्टेबल्स हुए, ठीक है, सबक्यूटेनियस इम्प्लांट्स हुए और वेजाइनल रिंग्स हुई, ठीक है बच्चा लोग। और नेक्स्ट आते हैं अब जो पोस्ट कनेक्शनल मेथड्स होते हैं, जैसे मेंस्ट्रुअल रेगुलेशन हुआ, मेंस्ट्रुअल इंडक्शन हुआ या फिर एबॉर्शन। और फिर है मिसलेनियस मेथड्स, जैसे एब्स्टिनेंस होता है या फिर कॉइटस इंटरप्ट्स होता है या फिर सेफ पीरियड्स या फिर ब्रेस्ट फीडिंग या फिर बर्थ कंट्रोल वैक्सीन्स, ठीक है। और अगर उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो फिर आते हैं परमानेंट मेथड्स। मेल स्टरलाइजेशन होगा, ठीक है, तो उसमें उसको वेसेक्टॉमी कहते हैं, और फीमेल स्टरलाइजेशन होता है तो उसको ट्यूबेक्टॉमी कहते हैं। तो ये वो मेथड्स हैं जो कि बेसिकली फैमिली प्लानिंग में यूज किए जाते हैं। ये बहुत सारे जो मेथड्स हैं वो यही होते हैं बच्चा लोग। यहां से भी क्वेश्चन आता है तो इसको भी अच्छे से पढ़ के जाइएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है define social pharmacy, give its scope. यहां से भी क्वेश्चन जरूर फंसता है, तीन से पांच नंबर में जरूर आता है, क्योंकि सोशल फार्मेसी का डेफिनेशन क्या होगा और उसके स्कोप यहां से जरूर पूछते हैं।
सोशल फार्मेसी जो है बेसिकली हमारी डिसिप्लिन्स के साथ डील करती है, अनुशासन के साथ डील करती है, जहां पे जो मेडिसिन्स होते हैं उनका क्या रोल होगा हमारा सोशल तौर पे, साइंटिफिक तौर पे और साथ ही साथ एक ह्यूमैनिक, ह्यूमनिस्टिक पर्सपेक्टिव्स के तौर पे, उसी को हम सोशल फार्मेसी कहते हैं। अब अगर हम स्कोप की बात करें तो सबसे पहला आता है जो मेडिकल प्रोडक्ट्स, वैक्सीन्स और टेक्नोलॉजीज होती हैं उन्हें सेफली कैसे यूज किया जाता है, यहां से पता चलता है। साथ ही साथ स्वास्थ्य के प्रति जो भी इंफॉर्मेशन होती है, जो भी सूचनाएं होती हैं, यहां से सीखने को मिलती हैं। उसके बाद आता है हेल्थ सर्विसेज, जो स्वास्थ्य को लेकर के कार्य होने चाहिए वो भी हम इसके जरिए ही सीखने को मिलते हैं। नेक्स्ट आता है लीडरशिप और गवर्नेंस कैसे होनी चाहिए, वो भी हमें यहीं से पता चलती है। और नेक्स्ट आता है हेल्थ फाइनेंसिंग, जो कि कह लो कि हेल्थ इंश्योरेंस, वो भी हमें इन्हीं के जरिए पता चले सोशल फार्मेसी से। और नेक्स्ट आता है हेल्थ वर्कफोर्स, ठीक है। तो ये हैं स्कोप्स हमारे सोशल फार्मेसी के। और अब आता है हमारा आज के इस सेशन का आखिरी सवाल, जो कि है question number 15, describe in detail about pharmaco economics. Pharmaco economics के बारे में पूरा डिटेल में बताना है। सबसे पहले तो ये जानना है कि फार्माको इकोनॉमिक्स होता क्या है। ये पर्टिकुलरली एक ऐसी एप्लीकेशन है हमारी जो इकोनॉमिक एनालिसिस करती है, किस लिए कि कैसे हमें अपने फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स को, सर्विसेज को यूज करना है, प्रोग्राम्स को यूज करना है, कि जिसका जो बेसिकली मेन फोकस है वो है कॉस्ट पे, कि जो इनपुट हम लगा रहे हैं, जो इन्वेस्ट हम कर रहे हैं, उसका आउटकम क्या आएगा, रिजल्ट क्या आएगा। रिजल्ट अच्छा आए कि हमारा इन्वेस्टमेंट तो कम हो लेकिन आउटकम अच्छा हो, ठीक है, कम से कम इन्वेस्टमेंट होगी, कम से कम कॉस्टिंग होगी, तो उसी के लिए फार्माको इकोनॉमिक्स यूज करते हैं। अब बात आ जाती है कि आखिरकार नीड क्या पड़ी, जरूरत क्या है फार्माको इकोनॉमिक्स की। सबसे पहला, एक ऑप्टिमल थेरेपी हमें लेनी है कम से कम दाम में, कम से कम प्राइस पे, तो उसके लिए जरूरी है। फिर आता है कि जो पेशेंट्स का एक बेसिकली अगर हम कहें जो कंसर्न है वो कम होना चाहिए। हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स और पब्लिक के प्रति जो उनका कंसर्न कम होता है उसको हम जो है बेसिकली बढ़ा सकें। फिर आता है इंडस्ट्रीज की बात करें तो एक स्पेसिफिक रिसर्च और डेवलपमेंट हो सके उसका क्या ऑल्टरनेटिव होगा, उसके लिए भी फार्माको इकोनॉमिक्स जरूरी है। गवर्नमेंट की बात करें तो जो प्रोग्राम्स हैं जिनसे फायदा हो सकता है और उनके प्राइजेस भी दिए जाएं जो कि पेड होंगे, तो उसके लिए। अगर प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो एक हम इंश्योरेंस डिजाइन कर सकें जिसमें ज्यादा से ज्यादा हमारा कवरेज हो और उसमें फायदा हो, हमें बेनिफिट हो। अगर बात करें कि इवैल्यूएशन मेथड्स क्या होंगे फार्माको इकोनॉमिक्स के, ठीक है, तो इवैल्यूएशन मेथड्स होते हैं फार्माको इकोनॉमिक्स के, वो हैं हमारे कॉस्ट मिनिमाइजेशन एनालिसिस जिसको आप सीएमए कहते हैं, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस जिसको सीबीए कहते हैं, और कॉस्ट यूटिलिटी एनालिसिस जिसको सीयूए कहते हैं, और होता है कॉस्ट इफेक्टिव एनालिसिस जिसको हम सीईए कहते हैं। तो ये थे हमारे बेस्ट यानी कि टॉप 15 क्वेश्चंस प्रारंभ सीरीज के सोशल फार्मेसी के लिए, जो कि D.Pharma 1st year में हमारा सब्जेक्ट है। आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। घबराइएगा नहीं, इसकी PDF आपको मिल जाएगी। उसके लिए Telegram Channel पर या WhatsApp Channel पर फॉलो कर लीजिएगा, लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। आप मॉडल पेपर भी ऑर्डर कर सकते हैं अपनी तैयारी के लिए, नोट्स भी ऑर्डर कर सकते हैं। उसके लिए डाउनलोड कीजिएगा Pharmacy India mobile app from the Google Play Store, और उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यदि आप एग्जिट एग्जाम की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए भी बुक्स ऑर्डर कर सकते हैं, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो बच्चा लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अच्छे से मेहनत करते रहिए, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद। और D.Pharma में पढ़ना हुआ और भी आसान, क्योंकि Pharmacy India Live है आपके साथ।